मैं हूँ नफीसा खान और आप देख रहे हैं बोल्ड स्काई डॉक्टरों को आपने अक्सर कहते सुना होगा कि हमें हल्दी रहने के लिए रोजाना एक लास दूद जरूर पीना चाहिए ऐसा इसलिए भी कहा जाता है क्योंकि दूद अपने आप में एक कम्प्लीट टाइट होती है लेकिन क्या आप जानते हैं कि कई ऐसी चीजें हैं जिनका सेवन अगर हम दूद के साथ करते हैं तो हम सफेद रोग के साथ साथ कई बीमारियों के शिकार भी हो सकते हैं तो आईए जानते हैं उन सभी चीजों के बारे में जो हमें दूद के साथ नहीं खानी चाहिए इसमें सबसे पहले हम बात करेंगे मचली के साथ दूद के सेवन की आपने सुना होगा कि मशली आपके बालों के साथ साथ आपके आखों के लिए आपकी स्किन के लिए काफी अच्छी होती है लेकिन अगर आप मशली का सेवन दूद के साथ करते हैं तो इससे आपके पेट में जहरीले पदात बनते हैं इसके अलावा दूद के साथ नमक का इस्तमाल भी बिल्कुल नहीं करना चाहिए, ऐसा करने वाले लोगों को इसका असर एकदम तो नहीं लेकिन कई साल बात दिखता है। लेकिन अगर हम इन खटे फलों को दूद के साथ लेते हैं तो हमें फायदा करने की जगा ये फल नुकसान पहुंचाते हैं। इसकी वज़ा से खाना सही तरह से नहीं पच्छता, ऐसा करने से जुकाम खासे और कहीं तरह की ऐलर्जी का सामना करना पड़ता है, साथ ही साथ इ जिसकी वज़ा से हमें खाना भी नहीं पच्छता और उल्टी की संभाव नाम बढ़ जाती है। बात करें अगर दूद और नौन विच की सेवन की तो इन दोनों का एक साथ सेवन भी सेहत के लिए कम खतरनाक नहीं हैं। क्योंकि दूद और नौन विच में काफी ज़ादा विटामिन और प्रोटीन पाय जाते हैं। अगर हम दोनों चीज़ों को एक साथ लेते हैं तो हमारे शरीर में पोशक तत्व ज़ादा हो जाते हैं जिसकी वज़र से हमारे शरीर को काफी नुकसान होता है। दूद के साथ नमकीन या चिप्स का सेवन भी बिलकुल नहीं कह जाहिए। क्योंकि नमक के कारण दूद में मौजूद प्रोटीन का पूरा फायदा नहीं मल पाता इसके अलावा इससे स्किन से जुड़ी समस्याएं भी हो सकती हैं। बात करते हैं प्यास की। अगर आपने रात के खाने में प्यास का सलात खाया है तो कोशिश करें कि खाज खुजली, एक्जिमा जैसी स्किन से जुड़ी कई समस्याएं भी हो सकती हैं। बात करें अगर उड़त की दाल की तो उड़त की दाल और दूद को भी कभी एक साथ नहीं लेना चाहिए क्योंकि दोनों ही बशने में काफी वक्त लेते हैं। इन दोनों को एक ही वक्त में एक साथ लेने से गैस की समस्या भी हो सकती है। दूद के साथ दही का सेवन भी कभी नहीं करना चाहिए, दोनों को अलग-अलग वक्त पर ही खाना चाहिए। साथ दूद के साथ करेले या नमक का सेवन भी बिलकुल नहीं करना चाहिए, इससे कई तरह की शारीरिक परि रियक्शन बहुत बुरा होता है। चॉकलेट में पाया जाने वाला ओक्सिलेट नामक पदार्थ दूद के साथ मिलकर पेट में कहीं तरह की रियक्शन पैदा करता है। और नतीजा होता है बेजान, बाल, टायर या वगरा। तभी हमने आपको बताया दूद के साथ क्या-क् दूद लेते वक्त इन बातों को, इन साबधानियों को, पर सबसे अच्छा ये है ना कि आप दूद लेने से एक घंटे पहले और एक घंटे बात कुछ भी ना ले। उम्मीद करते हैं आपको ये खास जानकारी बेहत बसंदाई होगी और आप इसके फायदे भी बहुत जल्द मिलेंगे कुछ और खास जानकारियों के साथ फिलहाल बोल्ट स्काई में बस इतना ही।